दर्शकों, मैं आपको आज दिनांक 5 अप्रैल 2024 वार शुक्रवार, हिंदी मास चैत्र कृष्ण पक्ष, तिथि पाप मोचनी एकादशी है। आज ऋतु बसंत ऋतु, विक्रम संवत 2080 का राशिफल बताने जा रहा हूं। आज नक्षत्र धनिष्ठा और चंद्रमा मकर में और सूर्य मीन राशि में रहेगा तथा राहु काल का समय आज प्रातः दस बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा, जो कि कोई भी शुभ कार्य करने के लिए अच्छा नहीं मानते हैं। राहु काल के समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। अभिजित मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर बारह बजकर पचास मिनट तक है, जो कि किसी भी नए कार्य को प्रारंभ करने के लिए अति उत्तम व शुभ माना जाता है। दर्शकों, मैं आपको राशिफल के अंत में बताने वाला हूं कि शुक्रवार के दिन घर से यात्रा के लिए निकलें तो क्या खाकर निकलें, जिससे कि आपकी यात्रा मंगलमय हो और आपका दिन शुभ हो। आज शुक्रवार के दिन कौन सी दिशा में यात्रा करें और कौन सी दिशा में यात्रा करने से बचें। शुक्रवार के दिन कौन से देवी देवता व भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है। शुक्रवार के दिन कौन सी वस्तु दान करें, पूजा करते समय कौन से रंग के वस्त्र पहनें एवं अपनी कार्य सिद्धि के लिए आज भगवान के सामने कौन से मंत्र का जाप करें एवं हम शुक्रवार का व्रत रखें तो व्रत में क्या खाएं और क्या नहीं खाएं, यह सब जानने के लिए आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। और अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि अगले दिन की राशिफल का नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त हो सके। दर्शकों, हम यह राशिफल का वीडियो अनेकों पंचांगों का संग्रह करके ज्योतिष शास्त्र के आधार पर राशिफल का वीडियो तैयार करते हैं। दर्शकों, आप अपना राशिफल सुनने के बाद हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए एक पॉजिटिव सकारात्मक कमेंट जरूर करें, जिससे कि अच्छी अच्छी ज्ञानवर्धक बातों का वीडियो लाने के लिए अधिक उत्साह रहे। अब हम बात करते हैं राशिफल के बारे में। मेष राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर आ, ला, ई से शुरू होता है, पॉजिटिव क्या रहेगा? कुछ मुश्किलें आएंगी, लेकिन अपने आत्मविश्वास व दृढ़ निश्चय द्वारा उनका समाधान भी आसानी से ढूंढ लेंगे। घर के लिए किसी मूल्यवान वस्तु की खरीदारी भी संभव है। युवाओं को कोई उपलब्धि मिलने से गजब का उत्साह रहेगा। आपके लिए आज नेगेटिव क्या रहेगा? नेगेटिव में आज जो है नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ कोई भी संपर्क ना रखें, इनकी वजह से आपके बनते कार्यों में विघ्न आ सकता है। इस समय भाई बहनों के साथ अपने रिश्तों को बहुत संभाल करके रखने की ज़रूरत है।
व्यवसाय में कार्यस्थल पर गतिविधियों को ठीक करने के लिए आपकी मौजूदगी जरूरी है। खास तौर पर कामकाजी महिलाओं के लिए समय बहुत अनुकूल है। पार्टनरशिप के बिजनेस में छोटी सी गलती से अलगाव की स्थिति बन सकती है। प्रेम संबंधों में मेष राशि के लिए वैवाहिक संबंधों में मधुरता बनाकर रखें तथा अपने रिश्तों के प्रति ईमानदार रहें। व्यर्थ के प्रेम संबंधों से दूरियां बनाकर ही रखना उचित है। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य ठीक रहेगा। कभी-कभी बहुत अधिक कार्यभार की वजह से मानसिक और शारीरिक थकान रह सकती है। समय-समय पर उचित आराम लें। आपका भाग्यशाली रंग सफेद है और भाग्यशाली अंक एक है। अब आगे बात करते हैं वृष राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर बा, बा, वा, उ, ए से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? कुछ चुनौतियां तो रहेंगी, लेकिन समय पर सही निर्णय लेना आपके कई परेशानियों को हल करेगा। युवाओं द्वारा किया गया कोई भी सामाजिक कार्य तारीफ के काबिल होगा। मित्रों अथवा परिजनों के साथ चल रहे मनमुटाव का भी समाधान मिलेगा। नेगेटिव क्या रहेगा? आज अपने स्वभाव में स्वार्थ की भावना रखना भी जरूरी है। दूसरों की समस्याओं का सुलझाने में आपके व्यक्तिगत कार्य रुक सकते हैं। ज़्यादा उदारता रखना भी उचित नहीं है। बच्चों की कोई गतिविधि आपको परेशान कर सकती है। व्यवसाय में, बिजनेस में उलझनें रहेंगी, जिससे अपेक्षित लाभ नहीं मिलेगा। विस्तार संबंधी योजनाओं पर अभी और विचार विमर्श करने की जरूरत है। इस समय कार्य प्रणाली में कुछ बदलाव लाने की भी जरूरत है। प्रेम संबंधों में पति पत्नी आपसी सामंजस्य द्वारा घर की किसी समस्या का हल निकालने में सक्षम रहेंगे। प्रेम प्रसंग में खुशनुमा बना रहेंगे और स्वास्थ्य में अत्यधिक व्यस्तता की वजह से थकान हावी हो सकती है। दूसरों के मामले में अपनी ऊर्जा व्यर्थ ना करें और अपने खुद के लिए भी कुछ समय जरूर निकालें। आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक दो है। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर का, छा, घ, हा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? आज समान विचारधारा के लोगों से मेल मिलाप एक नई ऊर्जा प्रभावित करेगा। खेलकूद से जुड़े विद्यार्थियों के लिए लाभदायक सुअवसर प्राप्त होंगे। सरकारी मामला रुका हुआ है तो उसमें गति आने की पूरी उम्मीद है। नकारात्मक क्या रहेगा मिथुन राशि के लिए?
इस समय किसी भी तरह की आवाजाही से परहेज रखें, क्योंकि इसमें पैसा और समय व्यर्थ होने के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा। घर के किसी नज़दीकी सदस्य के वैवाहिक संबंधों में अलगाव जैसी स्थिति उत्पन्न होने से तनाव रहेगा। व्यवसाय में कोई नया कार्य शुरू करने की योजना बना रहे हैं तो समय अनुकूल है, इसीलिए एकाग्रचित होकर अपने कार्य के प्रति समर्पित रहें। आपकी बौद्धिक क्षमता एवं कार्य प्रणाली को निश्चित ही सफलता प्रदान करेगी। नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए भी कार्यालय का माहौल उत्तम बना रहेगा। प्रेम संबंधों में, पारिवारिक तथा व्यावसायिक गतिविधियों में सामंजस्य बनाकर रखना घर के माहौल को खुशमय बनाकर रखेगा। व्यवहार संबंधों से दूरी बनाकर रखना अति आवश्यक है। स्वास्थ्य में क्या रहेगा आज? स्वास्थ्य संबंधी चल रही समस्याओं से राहत मिलेगी तथा आप अपने अंदर सकारात्मक ऊर्जा महसूस करेंगे। आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक छः है। अब आगे हम बात करते हैं कर्क राशि के बारे में, जिनके नाम का अक्षर ढा हे से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? किसी समारोह अथवा सम्मेलन में जाने का निमंत्रण मिल सकता है। अपने आसपास के वातावरण वातावरण में बदलाव महसूस करेंगे। इस बदलाव को आपके व्यक्तित्व पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। विद्यार्थियों को अपने कार्य में आ रही रुकावटें दूर होने से राहत मिलेगी। नकारात्मक क्या रहेगा आज आपके लिए? अपने ऊपर अतिरिक्त जिम्मेदारियों का बोझ ना लें, उसका नकारात्मक असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ेगा। लेन देन संबंधी कोई भी काम ना करें। कुछ समय अपने आराम और मनो मनोकूल कार्यों के लिए भी निकाल कर जरूर रखें। आप व्यवसाय में कार्य क्षेत्र पर आपका वर्चस्व बना रहेगा। आपके मार्गदर्शन और सहयोग से अधिकतर काम समय अनुसार पूरे हो जाएंगे। नौकरी पेशा लोगों के ऊपर कार्यभार की अधिकता रहेगी और घर से ही सारी गतिविधियां होने से दिक्कतों की भी बनी रहेंगी। आपका प्रेम संबंधों में दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा। प्रेम प्रसंगों में नज़दीकियां बढ़ेंगी। मुलाकात करने का भी अवसर मिल सकता है। स्वास्थ्य में गैस और S T D S C T D D T जैसी समस्याओं से बचने के लिए असंतुलित खान पान से परहेज रखें। कुछ समय व्यायाम में भी जरूर व्यतीत करें। आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक नौ है। अब आगे हम बात करते हैं सिंह राशि के बारे में, जिनके नाम का अक्षर माँ टा से शुरू होता है। उनके लिए आज पॉजिटिव क्या रहेगा? शुक्रवार के दिन आय और व्यय में उचित समन्वय बना रहेगा। आध्यात्मिक तथा धार्मिक गतिविधियों में समय व्यतीत करने से आत्मिक शांति महसूस होगी। किसी भी स्थान परिवर्तन संबंधी योजना बन रही है तो आज उन कार्यों के बनने की उचित संभावना है। नेगेटिव क्या रहेगा आपके लिए आज?
किसी भी तरह के वाद विवाद से दूर रहें। बेहतर होगा कि ज़्यादा मेल मुलाकात की स्थिति से दूर रहें तथा अपने कार्यों में ही मन लगाएं। बहुत अधिक सोच विचार करना, उसमें समय लगाना आपकी कार्य क्षमता को प्रभावित कर सकता है। व्यवसाय में क्या रहेगा? व्यवसाय में कर्मचारियों के साथ छोटी सी लापरवाही की वजह से आपसी संबंधों में मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं। आप इसमें भी अपने अधीनस्थ कर्मचारियों को उनके काम में ज़्यादा टोका टाकी और अनुशासन बनाए रखना उनकी कार्य क्षमता को प्रभावित करेगा। प्रेम संबंधों में पारिवारिक जनों तथा जीवन साथी का सहयोग आपको मानसिक रूप से सुकून प्रदान करेगा। प्रेम संबंधों को विवाह के लिए पारिवारिक स्वीकृति मिल सकती है। स्वास्थ्य में क्या रहेगा आज आपके लिए? वर्तमान नकारात्मक परिस्थितियों से अपना बचाव रखें तथा दिनचर्या व खान पान को भी संयमित रखना आवश्यक है। आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक छः है। अब आगे हम बात करते हैं कन्या राशि के बारे में। पॉजिटिव क्या रहेगा? किसी भी कार्य को करने के करने से पहले पारिवारिक जनों से सलाह लेना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। अपने जीवन शैली को नया रूप देने के लिए कुछ रचनात्मक गतिविधियों में समय व्यतीत होगा। विद्यार्थियों को अपने प्रयासों में आशातीत सफलता मिल सकती है। और नकारात्मक क्या रहेगा आपके लिए? वक्त के अनुसार खुद को ढालने का प्रयास करें। ससुराल पक्ष के साथ कुछ मनमुटाव की स्थिति बन रही है। ध्यान रखें कि घर की बात बाहर उजागर ना हो, अन्यथा इससे परिस्थितियां और गंभीर हो सकती हैं। किसी भी असमंजस की स्थिति में घर के वरिष्ठ सदस्यों से सलाह मशवरा अवश्य करें। व्यवसाय में व्यक्तिगत कारणों की वजह से व्यवसाय पर अधिक ध्यान नहीं दे दे पाएंगे। हालांकि स्टाफ के सहयोग से गतिविधियां ठीक से चलती रहेंगी। नए कार्य की शुरुआत को अभी व्यक्त स्थगित ही रखें। आप इसमें फाइलें तथा पेपर वर्क को पूरा करने के लिए अतिरिक्त समय लगाना पड़ सकता है। प्रेम संबंधों में काम की अधिकता की वजह से घर पर अधिक समय नहीं दे पाएंगे, परंतु परिजनों का उचित सहयोग तथा स्नेह आप पर बना रहेगा। स्वास्थ्य में अपने ऊपर अतिरिक्त कार्यभार न लें। सर्वाइकल और मांसपेशियों के दर्द से राहत पाने के लिए व्यायाम और योगा पर जरूर ध्यान दें। भाग्यशाली रंग आपका गहरा पीला है और भाग्यशाली अंक दो है। शुक्रवार को घर से क्या खाकर निकलना चाहिए? शुक्रवार के दिन बाहर निकलने से पहले दही और चीनी खाकर निकलना चाहिए। ऐसा करने से हर कार्य सफलतापूर्वक हो जाता है।
शुक्रवार के दिन कौन सी दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए? ज्योतिष शास्त्र के और वास्तु के मुताबिक शुक्रवार के दिन पश्चिम और दक्षिण पश्चिम कोण में दिशाशूल माना जाता है। शुक्रवार को किसका व्रत करना चाहिए? शुक्रवार को हिंदू देवता कौन है? शुक्रवार दिन देवी माँ लक्ष्मी, महालक्ष्मी, संतोषी माँ और अन्नपूर्णेश्वरी और दुर्गा को समर्पित है। इस दिन मिठाइयाँ बांटी जाती हैं। व्रत रखने वाले भक्त रात में भोजन करना सुनिश्चित करते हैं। शुक्रवार या शुक्रवार शक्ति हिंदू धर्म में देवी माँ और शुक्र या शुक्र को समर्पित है। शुक्रवार को कौन सा मंत्र पढ़ना चाहिए? शुक्रवार के दिन मंत्र पढ़ना चाहिए। आप ध्यानपूर्वक सुने। ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वित मनस्यो मत्स्य प्रसादेन भविष्यति न संशय। ओम प्रसीद ओम श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। पुनः मैं इस मंत्र को पढ़ता हूँ। ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत्स्य प्रसादेन भविष्यति न संशय। ओम प्रसीद ओम श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस दिन इस मंत्र को पढ़ना चाहिए माँ लक्ष्मी के लिए। और संतोषी माता के व्रत में शाम को क्या खाना चाहिए? शुक्रवार के दिन संतोषी माता का भी व्रत किया जाता है। संतोषी माता के व्रत में कौन कौन से फल खाने चाहिए? शुक्रवार व्रत के दौरान शाम के एक समय भोजन ग्रहण करना चाहिए। इस दिन खट्टे फल और सब्जी आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। आप फल, दूध, गुड़, चना और हलवा आदि का सेवन कर सकते हैं। शुक्रवार को कौन से कपड़े पहनने चाहिए? शुक्रवार का स्वामी ग्रह शुक्र है। शुक्र हल्के रंग, रंगों जैसी हल्का नीला, हल्का गुलाबी या सफ़ेद से मेल खाता। शुक्रवार के दिन सफ़ेद, गुलाबी या नीले रंग के कपड़े पहनना महिलाओं और कलाकारों के लिए विशेष लाभकारी होता है, क्योंकि शुक्र एक स्त्री ग्रह है, इसीलिए यह प्रेम से जुड़ा है। आगे शुक्रवार के दिन क्या दान करना चाहिए? सफ़ेद वस्त्र। शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा की जाती है। उनको उनकी पसंदीदा चीज़ें जैसे कमलगट्टा, लाल फूल, सफ़ेद मिठाइयाँ, खीर अर्पित किया जाता है। इसके बाद अगर आप सफ़ेद वस्त्र का दान करें तो यह बहुत शुभ माना जाता है। दही, शुक्रवार को दही का दान करना बहुत शुभ माना जाता है।
इस तरह से शुक्रवार के कुछ नियम हैं। आगे भी है कि माँ लक्ष्मी को, लक्ष्मी जी को कौन सा फूल प्रिय है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार माँ लक्ष्मी को लाल रंग के गुड़हल का फूल अधिक प्रिय है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा में यह फूल चढ़ाना बहुत बहुत शुभ माना गया है। मान्यता है कि माँ लक्ष्मी को यह फूल अर्पित करने से वह प्रसन्न होती हैं और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। वहीं सफ़ेद कनेर का फूल भी माँ लक्ष्मी को बहुत पसंद है। इस तरह से शुक्रवार के उपाय हैं। दर्शकों, अगर आपने हमारी वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मतलब हमारे चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर, कर लें और अपने मित्रों को और परिवारीजनों को इस वीडियो को शेयर करें। राधे राधे, जय श्री राधे।